आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन के अंदर ये बोल रहा है number of moulting in cockroach after hatching and development of complete animal are. देखो इस क्वेश्चन के अंदर बात करी जा रही है इस नंबर की, और ये नंबर जो है moulting प्रोसेस के थ्रू बोला जा रहा है। हम जानते हैं moulting प्रोसेस जो बताया जाता है कॉकरोचेस के अंदर, जिसे हम कॉमनली जानते हैं as the Periplaneta americana as their biological name. उस तरीके से यहाँ पे cockroach की moulting के नंबर की बात हो रही है, और हम बोलेंगे यहाँ पे इस क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है कि ये जो moulting का नंबर होता है cockroach का आफ्टर दी hatching प्रोसेस, मतलब कि हम बोल सकते हैं यहाँ पे एग रीजन से ये बाहर आ चुका है और इसके बाद ये डेवलप हो गया है बाय द कंप्लीट एनिमल में, और यहाँ पे इसमें पूछ रहा है कि कितने नंबर ऑफ moulting जो होंगे यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। अब हम जानते हैं कॉकरोचेस की बॉडी के बारे में, हमने देखा था पहले वीडियोस के अंदर, यहाँ पे इनकी बॉडी जो होती है थ्री पार्ट्स के अंदर डिवाइड करती है, और ये थ्री पार्ट्स जो एक इम्पॉर्टेंट रोल डिफाइन करते हैं मैच्योर कॉकरोचेस के अंदर, वो है इसका head, thorax and the abdomen. और जैसे कि इंसेक्ट फैमिली का मेंबर है, इसके रोल भी हम बोलेंगे यहाँ पे डिफरेंट होंगे। और नंबर ऑफ moulting प्रोसेस की बात करें तो सबसे पहले हम बोल सकते हैं कुछ फैक्टर्स होते हैं moulting प्रोसेस के अंदर जहाँ पे ये रोल परफॉर्म होता है, क्योंकि जो नंबर ऑफ मोल्ट्स होते हैं वो हर cockroach के निम्फ एक्टिविटीज़ पे ही मार्क करते हैं, क्योंकि निम्फ जो है आगे वेरी करती है तो depending on the type of cockroach, क्योंकि यहाँ पे टाइप ऑफ cockroach का एक इंपॉर्टेंट रोल है जहाँ पे moulting प्रोसेस हो रहा है, क्योंकि अलग-अलग cockroach की हम बोल सकते हैं स्पीशीज़ के अंदर moulting डिफरेंट होती है। तो इस तरीके से अगर यहाँ पे इनकी एंटायर निम्फल स्टेज की बात करा जाए, अगर जर्मन कॉकरोचेस की और जर्मन cockroach के निम्फ की, जो हम बोल सकते हैं कॉमनली cockroach जो हाउस होल्ड के अंदर पाया जाता है, इसकी डेज अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो ये कंसिस्ट होती है बाय द 55 टू 68 डेज के अंदर, और यहाँ पे जो moulting नंबर प्रेजेंट होगा वो होगा मोर देन 10, जो बता रहा है हमारे ऑप्शन फोर्थ के अंदर। और हम बोल सकते हैं यहाँ पे moulting जो होगी 10 से ज़्यादा होगी, और ये कंडीशन जो होती है डिपेंड करती है उनकी एक्टिविटीज़ पे और उनके फैक्टर्स पे। जैसे कि पहला फैक्टर यहाँ पे हम बोल सकते हैं टेम्परेचर होगा, वेयर एज सेकंड फैक्टर जो होगा वो होगी अवेलेबिलिटी, और ये अवेलेबिलिटी जो होगी कॉकरोचेस के वो होगी इनकी फूड की। तो इस तरीके से ऑप्शन फोर्थ होगा इसका करेक्ट आंसर।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।